हेलो दोस्तों, welcome to my channel glow with Anu vlogs. तो गाइज़ आज का व्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ मॉर्निंग से, और मॉर्निंग में आज मैं बनाने वाली हूँ केले की सब्ज़ी। और क्योंकि ब्रेकफास्ट में मैंने पोहा बनाया था, और बस ये है कि उसकी रेसिपी आपसे मैं शेयर नहीं कर पाई क्योंकि आज मैं मॉर्निंग में कुछ ज़्यादा ही बिज़ी थी। तो बेटे को मैंने टिफ़िन में स्कूल के लिए मैंने पोहा दे दिया था, और यहाँ पर मैं हस्बैंड के टिफ़िन की तैयारी कर रही हूँ। तो आज मैं टिफ़िन में उन्हें दूँगी केले की सब्ज़ी। और बस यह है कि काफ़ी टाइम से मैं सोच रही थी केले की सब्ज़ी बनाने की, 3-4 दिन से ना फ्रिज में रखे हुए थे, बस आ ही गया आज उसका नंबर। तो यहाँ पर मैंने साथ ही साथ मशीन भी लगा दी थी, और सुबह मशीन लगा दो तो बहुत ही ज़्यादा इसका बेनिफिट होता है कि साथ ही साथ जो है दो दो काम होते रहते हैं। बस यह है कि थोड़ा सा बिज़ी तो हो जाते हैं, लेकिन फटाफट काम ख़त्म हो जाता है। तो सुबह 6 बजे से लेके मेरे घर के काम स्टार्ट हो जाते हैं। बस यह है कि हाथ बंद ही नहीं होते। बस मॉर्निंग की चाय पीने के लिए ही बैठती हूँ मैं, नहीं तो फटाफट नॉन स्टॉप काम करती रहती हूँ। तो काफ़ी टाइम बाद मैं केले की सब्ज़ी बना रही हूँ। और पहले तो मैं सोच रही थी कि थोड़ा लिक्विड वाली सब्ज़ी बनाऊंगी, लेकिन बस ये कि लिक्विड वाली सब्ज़ी से ज़्यादा अच्छी है ना सूखी सब्ज़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है केले की सब्ज़ी। लेकिन इसके साथ ना कुछ लिक्विड ज़रूर होना चाहिए, या तो रायता होना चाहिए या फिर दाल होनी चाहिए। तो मैं हस्बैंड को टिफ़िन में जो है रायता दूंगी इस सब्ज़ी के साथ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा ज़्यादा ही मस्टर्ड ऑयल लिया है क्योंकि थोड़ी ज़्यादा तेल में ही अच्छी लगती है। और इसमें मैंने जीरा डाला है और साबुत हरी मिर्च मैंने डाल दी है, और लंबी लंबी प्याज काट के डाली है। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट भी मैंने थोड़ा तैयार किया था, और मैं ताज़ा ही पेस्ट बनाती हूँ उसी टाइम पे, टाइम भी नहीं लगता है कि नहीं तो कई मैंने ये स्टोर करके भी देख लिया है कि जैसे लहसुन का पेस्ट स्टोर करके भी फ्रिज में रख देते हैं कंटेनर में, तो वो टेस्ट नहीं आता, थोड़ा स्मेल सी हो जाती है। तो लेकिन मैं फटाफट से उसी टाइम पे लहसुन का पेस्ट बना लेती हूँ, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में इसका। तो यहाँ पर मैंने जब हल्की ब्राउन हो गई थी प्याज, तो मैंने इसमें लहसुन का पेस्ट डाल दिया और सारे बेसिक मसाले डाल दिए, और केले जो कटे हुए इसमें डाल दिए, और थोड़ा सा ऊपर से मैंने इसमें चाट मसाला डाल दिया है और नमक डाल दिया है। बस ये कि सब्जी ना फटाफट बन जाती है, टाइम नहीं लगता, 10 मिनट में बन के तैयार हो जाती है अगर ढक के बनाएंगे तो। अब पानी तो खैर मैं बिल्कुल भी नहीं डालती इसमें। तो यहाँ पर सब्जी मैंने बनाने के लिए रख दी थी, इतनी देर में मैंने लगा दिया है आटा। तो इधर हस्बैंड भी नहा के आ चुके थे, लेकिन मैंने उन्हें नाश्ते में तो मैंने उन्हें पोहा ही दे दिया था।
और यहाँ पर उनका उधर वो नाश्ता कर रहे थे, तो यहाँ पर मैं उनका टिफ़िन तैयार कर रही थी और इधर मशीन भी चल रही थी, लेकिन बस ये है कि मशीन में कपड़े धुलने ही वाले थे, तो पता भी नहीं चलता कि कब जो है फटाफट काम ख़त्म हो जाता है, नॉन स्टॉप लगे रहो। बस ये कि थोड़ा सा बैठ जाओ ना, फिर थोड़ा सा आलस आता है, तो इसीलिए थोड़ा बीच बीच में मैं पानी भी पीती रहती हूँ। और जब पानी पीती हूँ ना तो फ़ैन के नीचे चेयर पे बैठ के ना आराम से पानी पीती हूँ, तो उसी में थोड़ा रिलैक्स हो जाती है बॉडी, तो फिर दोबारा से एनर्जी मिल जाती है। तो हम हाउस वाइफ का ना मॉर्निंग में इतना काम होता है ना कि बस एक साथ दो दो तीन तीन काम करने पड़ते हैं, तब जाके टाइम से काम ख़त्म होता है। तो यहाँ पर जो है मैं बालकनी में आई ना, तो मैंने देखा कि एकदम बारिश शुरू हो गई और बारिश वाला मौसम भी नहीं था, लेकिन बस यह है कि अचानक से पता नहीं कहाँ से बादल आ गए और टॉवल वगैरह भी सारी बालकनी में सूख रही थी, वो मैंने फटाफट से अंदर करी और गमले मैंने यहाँ पर बालकनी में ना ग्रिल पे रख दिए थे ताकि इन्हें बारिश का पानी लग जाए। तो बस बड़ा रिस्क लेके मैं गमलों को रखती हूँ मैं ग्रिल पे, और फिर पानी अच्छे से लग जाता है ना, फिर मैं नीचे उतार लेती हूँ। तो यहाँ पर हस्बैंड भी ऑफिस चले गए थे, तो एकदम हो गई थी मैं बिल्कुल फ्री। और यहाँ पर मैं जो है अब निकाल रही हूँ घी, और ये भी एक एक्स्ट्रा काम है जो कि डेली रूटीन के कामों से थोड़ा अलग होता है, तो इसके लिए भी थोड़ा टाइम निकालना पड़ता है इसीलिए। और मैं आज स्पीड से काम ख़त्म कर रही थी कि मैंने कहा थोड़ा आज मुझे घी भी निकालना है। तो यहाँ पर मैं पहले तो मैं सोच रही थी कि मैं शाम को निकालूंगी घी, लेकिन बस मौसम भी अच्छा था, बाहर बारिश हो रही थी, तो बस यह है कि मैंने कहा चलो निकाल देते हैं, ये भी काम ख़त्म ही कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं जब ज़्यादा गर्मी होती है ना तो मैं मलाई को ना फ्रिज में से उसी टाइम पे निकालती हूँ जब मुझे घी निकालना होता है, क्योंकि अगर ज़्यादा गर्मी में अगर पहले से निकाल देती हूँ ना मैं, तो बस यह है कि मलाई थोड़ा सा गर्म हो जाती है तो अच्छे से घी नहीं निकल पाता है। तो एकदम चिल्ड पानी डाल के ही मैं घी निकालती हूँ, बहुत ही अच्छा घी निकलता है, ज़्यादा से ज़्यादा घी निकलता है मलाई में से। अगर एकदम चिल्ड पानी में चिल्ड दूध में अगर मलाई में निकालोगे घी। तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा ना अभी अच्छे से ठंडा नहीं हुआ था पानी, तो मैंने ना आइस क्यूब लिए हैं आइस ट्रे में से, और इसको ना अच्छे से जो है मैं काफ़ी पतले पतले टुकड़े कर लूँगी मैं, और ये पतले पतले टुकड़े करके ना इसमें मलाई में डाल दूँगी, ताकि ये ना पतले भी टुकड़े में इसलिए करती हूँ ताकि ये ब्लेंडर में ना घूमेंगे तो ब्लेंडर ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए जो है बहुत ही बारीक मैंने आइस के पीस कर दिए थे। और फिर उसके बाद मैंने ब्लेंडर से घी निकाला ना, तो इतना मस्त घी निकला, बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छा घी निकला था। तो ज़्यादा गर्मी में बहुत ही अच्छी ट्रिक है ये कि अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो इस तरीके से आइस के एकदम छोटे छोटे टुकड़े कर लो और मलाई में डाल दो तो बहुत ही अच्छा घी निकलता है। तो यहाँ पर भी जो है मेरा घी निकल चुका था।
और सारा काम मेरा पूरा किचन का सारा काम ख़त्म हो गया था। जब किचन का सारा काम ख़त्म हो जाता है ना तो एक अलग ही खुशी होती है। बस ये है कि अब एकदम साफ़ कर दो किचन, पूरे दिन साफ़ रहेगी। और बस जब बेटा आएगा ना स्कूल से, बस उसके लिए गरम गरम रोटियां सेक दूंगी मैं। तो यहाँ पर जो है अच्छे से मैंने पूरी किचन साफ़ कर दी है। बस ये थोड़ा सा ये ठंडा हो जाएगा ना घी, तो तब मैं डब्बे में निकाल के रख दूँगी। अभी तो मैंने जो है ऐसे ही रख दिया था। तो जब घी का काम करना होता है ना और जब घी पूरा निकल जाता है तो इतनी खुशी मिलती है कि चलो आज काफ़ी बड़ा काम हो गया है। और यहाँ पर मैंने किचन पूरी अच्छी तरीके से साफ़ कर दी थी। और किचन का कपड़ा मैं ना बालकनी में ही सुखाती हूँ, क्योंकि थोड़ा धूप हवा से ना स्मेल सारी चली जाती है। तो बस बारिश एक थोड़ी देर के लिए बंद हो गई थी, फिर दोबारा शुरू हो गई बारिश। और बस ये है कि आज तो पूरे दिन ही ऐसे ही मौसम रहा, कभी आ रही थी बारिश, कभी जा रही थी। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैंने मस्ती करी, बहुत ही अच्छी हवा भी चल रही थी और बारिश भी हो रही थी, बड़ा मस्त मौसम हो रहा था। और काम भी मेरा पूरा घर का ख़त्म हो गया था। बस यह है कि सोफ़े के कपड़े जो है मेरे रह गए थे। और यहाँ पर मैं नहाकर हो गई हूँ फ्री। और बस मशीन में ना थोड़ा ज़्यादा सर्फ मैंने आज डाल दिया था, तो मैंने सोचा क्यों ना सोफ़े के कवर भी लास्ट में डाल देती हूँ मैं। वैसे ज़्यादा गंदे तो नहीं थे सोफ़े के कवर, तो बस मैंने लास्ट में मैंने कहा चलो घुमाई देती हूँ इसको। और सरफ अभी बाकी है उसमें मशीन में, तो सोफ़े के कवर मैंने निकाले ना, तो इधर सोफ़े भी मैं झाड़ने लगी। वैसे धूल तो होती नहीं है क्योंकि इस रूम में कम ही आते हैं। तो हमारे यहाँ ना यहाँ पर ना छिपकली पता नहीं कहाँ से आ जाती हैं, बिल्कुल ही जैसे बालकनी की साइड से ना बहुत छिपकली आती हैं। तो यहाँ पर मैं यही देख रही थी क्योंकि सोफ़े के पीछे तो मोस्टली मिल ही जाती हैं वो, तो मुझे तो बहुत ही ज़्यादा डर लगता है छिपकली से। तो बाहर ना बारिश का मौसम था ना, तो बारिश जब मौसम अच्छा होता है ना तो अलग ही खुशी होती है, तो मन भी करता है सारे काम करने का। लेकिन जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है ना, ह्यूमिडिटी होती है मौसम में, तो कुछ भी काम करने का ना मन नहीं करता। लेकिन मैं क्या करती हूँ, जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, बहुत ही ज़्यादा ह्यूमिडिटी वाला मौसम होता है, तो मैं मॉर्निंग में ही फटाफट से सारा काम ख़त्म कर लेती हूँ, क्योंकि दोपहर में ना बिल्कुल भी काम करने का मन ही नहीं करता है। तो स्पीड से ही काम ख़त्म कर लेती हूँ, फिर पूरा दिन फ्री रहते हैं। अपने वीडियो की एडिटिंग कर लो, कुछ भी कर लो, इंस्टाग्राम के लिए रील वगैरह बना लो, तो मतलब पूरे दिन फ्री हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने सोफ़े के कपड़े मशीन में डाल दिए थे। और ये भी मुझे ना वॉश बेसिन के ऊपर जो स्लाइड है वॉश बेसिन के ऊपर शीशे के नीचे, तो ये भी मुझे थोड़ा सा गंदा दिख रहा था। मैंने कहा चलो इसको भी मैं थोड़ा साफ़ कर देती हूँ। और बस गंदा तो खैर धूल मिट्टी वाला काम तो खैर नहीं किया था मैंने, नहाने के बाद नहीं करती मैं धूल मिट्टी वाला काम, क्लीनिंग का काम ज़्यादा। लेकिन फिर भी ये जो है पानी से मैंने वॉश कर दी थी सारी चीज़ें।
और यहाँ पर ये देखिए फ्लावर पॉट है ना, मुझे यहाँ पर ये ग्रीन कलर का फ्लावर पॉट इतना अच्छा लगता है वॉश बेसिन के ऊपर। और यहाँ पर मैंने ना हैंड वॉश की बोतल वगैरह, डिटॉल की बोतल वगैरह सारी मैंने पानी से ही वॉश कर दी थी। और ज़्यादा तो गंदी नहीं होती हैं, लेकिन ये पानी से, सिंपल पानी से वॉश करने के बाद ही एकदम साफ़ हो गई थी। तो गाइज़ यहीं पे मैं व्लॉग का एंड करती हूँ। I hope आज का व्लॉग आपको ज़रूर पसंद आया होगा, तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं नए व्लॉग।